सीसीटीवी कैमरे भी लगाए जा रहे हैं ताकि नशीले पदार्थों की तस्करी पर रोक लगाई जा सके। बस्तर में रावघाट रेल परियोजना का कार्य अपनी पूरी गति पर है। देश की सबसे महत्वाकांक्षी इस परियोजना का पांचवां चरण मार्च आखिरी तक पूरा हो जाएगा। पहले चरण में दल्ली राजहरा से गुदुम तक 17 किलोमीटर तक रेल मार्ग शुरू किया गया। इसके बाद दूसरे चरण में गुदुम से भानु प्रतापपुर तक 17 किलोमीटर की पटरी बिछाई गई। रावघाट परियोजना के संबंध में इंजीनियरिंग विभाग के जीएम सुभाष कुकेकर ने बताया कि केवटी से अंतागढ़ के 18 किलोमीटर वाले एरिया में 28 छोटी पुलिया और तीन बड़े पुल हैं। अंतागढ़ से ताडोकी 20 किलोमीटर क्षेत्र के बीच में इक्यावन छोटी पुलिया और तीन बड़े पुलों का निर्माण किया गया है।
30.5 मीटर के आठ स्पैन है और इस ब्रिज को हम यानी जून महीने के एंड तक पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं।
वहीं माओवाद प्रभावित क्षेत्र में बिछाई जा रही रेलवे पांतों की सुरक्षा के लिए एसएसबी की दो बटालियन में 2000 जवान चौबीसों घंटे तैनात रहते हैं। इनके अलावा बीएसएफ की दो बटालियन के जवान भी इनकी सुरक्षा में मुस्तैद हैं। इस संबंध में एसएसबी के डिप्टी कमांडेंट दिव्याजीत सम्राट ने बताया कि माओवादी अब तक दो बार हम पर हमला कर चुके हैं, जिसे हमारे जवानों ने नाकाम किया है।
है। ये 2018 से इसी लोकेशन पे है और हमारा मेन काम है कि रावघाट रेलवे प्रोजेक्ट के मैन और मशीनरी दोनों को हमें सुरक्षा प्रदान करनी है, जिससे कि इनका काम जल्द से जल्द पूरा हो पाए।
गौरतलब है कि पांचवें चरण में अंतागढ़ से ताडोकी तक 20 किलोमीटर रेल पांते बिछाने का काम मार्च महीने तक पूरा होने की संभावना है।